नए हिटेंड रन कानून के खिलाफ देश भर में चल रही ट्रक ड्राइवरों की हरताल केंदर सरकार से बाचीत के बाद मंगलवार देरात को खत्म हो गई सरकार ने आश्वासन दिया कि नया कानून फिलहाल लागू नहीं होगा और जब लागू होगा तब सबकी सहमती से लागू होगा दो दिनों तक चली हरताल का सबसे ज्यादा असर मध्यप्रदेश, राजिस्थान, महराष्टर, उत्रप्रदेश, बिहार समेत दस से ज्यादा राज्य में देखने को मिला चकाजाम होने के कारण देश भर में आमादमी को कई मुसीबतों का सामना करना पड़ा इसी समस्या का हल निकालने के लिए दो जनवरी को मध्यप्रदेश के शाजापूर में वाहन चालकों के साथ जिला कलेक्टर किशोर कन्याल ने एक बैठक आयोजित की थी बैठक आयोजित की गई थी कि बादशीत कर समस्या का हल किया जा सके लेकिन इस बैठक से कलेक्टर साहब की समस्या कुछ ज्यादा बढ़ गई खाबर में आगे बढ़ें उससे पहले आईए आपको उस बैठक का एक वीडियो दिखाते हैं दरसल बैठक के दौरान कलेक्टर साहब जरा गर्म हो गई उन्होंने कहा कि कोई कानून का उलंगन नहीं करेगा इतना ही नहीं कलेक्टर किशोर कन्याल इतने गुस्से में आ गए कि उन्होंने एक ड्राइवर से उसकी आउकात पूछ डाली देखते ही देखते बैठक का ये वीडियो सोशल मीडिया पर वारल हो गया कलेक्टर साहब की खूब फजीहत हुई तो उन्होंने माफी मांग ली लेकिन बात यहीं खत्म नहीं हुई कलेक्टर को ड्राइवर की आउकात पूछना भारी पड़ गया वीडियो के वारल होते ही मुख्यमंत्री मोहन्यादव तुरंत एक्शन मोट में आ गए सीएम ने साजापूर कलेक्टर को हटाने के निर्देश जारी करती है इस खटना पर सीएम मोहन्यादव ने क्या कहा आप भी सुने मेरे ध्यान में लाएगा है कि कल ट्रक ट्राइवर और जिला प्रसाशन की बेठेक में साजापूर के अंदर इस प्रकार से भासा बोली गए या अधिकारी को यह भासा बोलना उचितनी है और खासकर यह सरकार तो गरीबों के सरकारे शव शर्कारें आश्षरी पिदानमंत्री मोधीजी के नेतरत में हम गरीव उठ्ठान के लिए काम करते हैं कि अईत्या है यह दिने आखिआ हूँको कि अधिकारी आखिव्यू कानि 7 वी अव दूल कृष्टा जै तिसलिए मनुष्ट्रा के नाते से लेग जे भासा है live कम से करम हमारी सार कार में बढ़ासनिम में फुद मैंज्दूर का परिवार का मुनि निकलाव बेटा हूं इसनाते से मैं उम्मिद करता हूँ कि आगे इस वकार से अधिकारियों को अगर वो ये भासा बोलते तो उनको मैदान में रहने रहने रहे हैं मैं उम्मिद करता हूँ कि अब जो अधिकारी आएगा वो इस वकार की भासा का और वहबार का धिहान रखेगा आपको बता दें कि Hit and Run के नए कानून के तहत अब कोई भी व्यक्ति अगर किसी को टककर मारता है और मौके से भाग जाता है तो उसे 10 साल तक की सजा होगी और 7 लाख रुपे का जुर्माना किये जाने का प्राफथान है देश भर में इसी नए कानून के विरोध में ट्रक ट्राइवर्स सडक पर उतर गए थे इस कबर में बस इतना ही